हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए एक नया अपडेट लेकर आया हूं। दोस्तों, यह अपडेट एडमिशन के हवाले से है। दोस्तों, university of Kashmir ने एडमिशन नोटिफिकेशन जारी की है। ये एडमिशन नोटिफिकेशन B.Ed के लिए है। यहाँ पर आप देख रहे हो, University of Kashmir, Office of the Dean College Development Council, B.Ed admission notification session 22 to 24, 22 24 के लिए यहाँ पर B.Ed के लिए एडमिशन नोटिस रिलीज़ किया है Kashmir University ने। तो देखते हैं इस नोटिफिकेशन में डिटेल के क्या कहा गया है। Online application forms are invited from the eligible candidates for admission to two year B.Ed program session 22-24 in private B.Ed colleges recognized likely to be recognized by NCTE and affiliated with the University of Kashmir Srinagar. दोस्तों, यहाँ पर आप ये ध्यान से ये लाइन देखिए कि टू ईयर B.Ed programmes के लिए एडमिशन नोटिफिकेशन यहाँ पर रिलीज़ किया है university of Kashmir ने। तो जो भी कॉलेजेस private colleges हैं एफिलिएटेड है विद university of Kashmir और likely to be recognised with the NCTE, क्योंकि इससे पहले भी मैंने एक वीडियो में बताया है कि जो भी कॉलेजेस NCTE से एफिलिएशन करेंगे उन्हीं का B.Ed वैलिड माना जाएगा, जो कि इस सेशन से B.Ed स्टार्ट हो रहा है। तो जो ये सेशन है 22-24, इस सेशन के लिए आपको उन्हीं कॉलेजेस में एडमिशन लेना होगा जो कि NCTE से एफिलिएटेड होंगे। तो इनसे पहले ही कहा गया था कि आप NCTE से एफिलिएशन ले लीजिए। तो दिसंबर के एंड तक ये सारे कॉलेजेस NCTE से एफिलिएशन लेंगे और इन्हीं कॉलेजेस के लिए यहाँ पर B.Ed के लिए एडमिशन ओपन हो गए हैं। तो क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा, यानी कौन से कैंडिडेट्स इसके लिए एलिजिबल होंगे, वो भी हम यहाँ पर देखते हैं। The candidates should have qualified bachelor's degree, जिन्होंने भी बैचलर्स डिग्री पास किया है 10+2+3 पैटर्न के तहत, और एटलीस्ट 50% मार्क्स अगर वो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, और अगर वो किसी रिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए 45% मार्क्स होना ज़रूरी है। तो तब वो इन कॉलेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर डेट्स देखते हैं ये कब से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और कब इसका लास्ट डेट रहेगा। दोस्तों, ये जो कॉलेजेस हैं इनके लिए फॉर्म्स 28 नवंबर से ही स्टार्ट हो गए हैं और लास्ट डेट इनका रहेगा 27 दिसंबर। तो 27 दिसंबर तक आप इन कॉलेज के लिए ये फॉर्म्स भर सकते हो। ऑनलाइन आपको फॉर्म भर देना है और 27 के बाद यानी 28 दिसंबर से लेकर 27 जनवरी तक आप फिर से ये फॉर्म भर सकते हो, लेकिन उस टाइम आपको लेट फीस देना होगा। उसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि 30 डेज़ के अंदर फिर सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा जब इसका लास्ट डेट ख़त्म हो जाएगा। तो कैसे आपको अप्लाई कर देना है वो भी हम यहाँ पर बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक कर देना है, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हो। इसको मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस लिंक पर क्लिक करके बाकी स्टेप्स फॉलो करके फॉर्म्स भर सकते हो। तो जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे वहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, तो आपको वहाँ पर चूज़ कर देना है एडमिशन्स। तो जब आप एडमिशन्स पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन आ जाएगा B Ed application form for private colleges, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जो आपको फिलअप कर देना है। उसमें आपको अपने पर्सनल और एकेडमिक डिटेल्स फिलअप कर देने हैं। तो जब आप वो डिटेल्स फिलअप करेंगे उसके बाद आपको अपना फ़ोटोग्राफ अपलोड कर देना है और उसके साथ एक सिग्नेचर भी उस फोटोग्राफ के नीचे अपलोड कर देना है और उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। लेकिन सबमिट करने से पहले आपको एक बार वो फॉर्म रीड कर देना है ताकि कहीं पर कोई मिस्टेक ना हो। अगर आपको लगता है कि कहीं पर कोई मिस्टेक है तो आप प्रेस पर क्लिक करके उसको एडिट कर दो और एडिट करने के बाद उसको सबमिट कर दोगे, क्योंकि सबमिट करने के बाद आप उसको एडिट नहीं कर पाएंगे। तो जब आप वो सबमिट करेंगे उसके बाद आपको उस फॉर्म की प्रिंट आउट कॉपी निकाल देनी है और लास्ट में आपको फ़ीस भी डिपॉजिट कर देना है जो कि आपको सेवन फिफ्टी रुपीज़ पे करना होगा और ये फ़ीस भी आपको ऑनलाइन ही पे करना होगा। उसके बाद जो फॉर्म आपने डाउनलोड कर दिया है वो आपको एज ए हार्ड कॉपी भी सबमिट कर देनी है। The candidate after submitting their online application form must submit the downloaded form यानी hard copy with the following documents in the office Dean College Development Council by or before 31st January, यानी 31st जनवरी से पहले पहले या 31st जनवरी तक आपको उस फॉर्म की हार्ड कॉपी और उस हार्ड कॉपी के साथ आपको अपने डॉक्यूमेंट्स की कॉपी रखनी है, वो आपको सबमिट कर देनी है। कहाँ पे सबमिट कर देनी है? Office of the Dean College Development Council. उसके बाद यहाँ पर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दी गई है, आप चाहें तो उसको रीड कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इसको स्किप करेंगे क्योंकि ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। तो दोस्तों यह था एक अपडेट B.Ed Admission के हवाले से। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.